नमस्कार, मैं हूं प्रवीण, India Time 24 News में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज पूरे देश की नजर वर्ल्ड कप 2023 पर है। भारत के कितने पटाखे फूटेंगे, कितनी बियर की बोतल खुलेंगी, ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच इस मुकाबले में कौन जीत का परचम लहराएगा, कौन हार का दुख मनाएगा, ये तो समय बताएगा। लेकिन इससे पहले अगर मैं कहूं कि भारत ये मैच जीता पड़ा है तो हैरान मत होइएगा, क्योंकि पूरे वर्ल्ड कप में भारत के खिलाड़ी जिस तरह से परफॉर्म कर रहे हैं उसे देखकर यही लगता है कि जीत का खिताब भारत के हाथ में है। दुनिया ये डिसाइड ही नहीं कर पा रही है कि भारत की बैटिंग ज्यादा आक्रामक है या बॉलिंग। इस पूरे वर्ल्ड कप में जहां मोहम्मद शमी 23 विकेट ले चुके हैं, तो वहीं विराट कोहली शतक के मामले में सचिन तेंदुलकर का भी रिकॉर्ड तोड़ चुके हैं। वर्ल्ड कप ट्रॉफी के लिए ऑस्ट्रेलिया और भारत के बीच मुकाबले में बस कुछ ही घंटों का या यूं कहें कुछ ही मिनटों का समय बचा है। फैंस अपनी एक्साइटमेंट संभाल नहीं पा रहे हैं और इस बीच इंटरनेट पर ऑस्ट्रेलिया टीम के धाकड़ ऑलराउंडर मिशेल मार्श का एक पुराना इंटरव्यू वायरल हो रहा है। इसमें उन्होंने भविष्यवाणी की है कि वर्ल्ड कप के final में उनकी टीम भारत को ऑल आउट कर देगी। मार्श आईपीएल में delhi कैपिटल्स के लिए भी खेलते हैं। मई 2023 में मिचेल मार्श ने डीसी फ्रेंचाइजी के साथ एक पॉडकास्ट किया था। उसी बातचीत में मिचेल ने कहा था कि वर्ल्ड कप 2023 में ऑस्ट्रेलिया भारत को हराकर छठी बार ट्रॉफी उठाएगा। इतने पर रुके नहीं, एकदम सटीक बात बताई। कहा था कि ऑस्ट्रेलिया की टीम दो विकेट के नुकसान से 450 रन बनाएगी और भारत को तीन रनों से हराएंगे, यानी पैंसठ रनों पर ऑल आउट। प्रिडिक्शन के ठीक छह महीने बाद वर्ल्ड कप के लिए ऑस्ट्रेलिया और भारत आमने सामने खेलेंगे। फैंस मिशेल का वो क्लिप जानकर शेयर कर रहे हैं, क्योंकि यूजर्स पहले तो इसी बात से हैरान हैं कि मिशेल की भारत के साथ final खेलने वाली बात सच साबित हुई है। ऑस्ट्रेलिया की टीम उन्नीस सौ सतासी, उन्नीस सौ निन्यानवे, दो हज़ार तीन, दो हज़ार सात और 2015 में पांच बार का खिताब अपने नाम कर चुकी है। 2003 वाले वर्ल्ड कप में भी फाइनल्स में ऑस्ट्रेलिया का मुकाबला भारत से हुआ था। जोहानबर्ग के वॉन्डर्स स्टेडियम में रिकी पॉन्टिंग की टीम ने भारत को हराया था। तब ऑस्ट्रेलिया ने 50 ओवर में दो विकेट के नुकसान पर तीन सौ उनसठ रन बनाए थे। पॉन्टिंग ने 121 गेंदों पर चार चौकों और आठ छक्कों की मदद से 140 रन बनाए।
डेमियन मार्टिन ने चौरासी गेंदों पर अट्ठासी रन बनाए। ऑस्ट्रेलिया ने भारत को उनतालीस दशमलव दो ओवर में दो सौ चौंतीस रन पर आउट कर दिया। वीरेंद्र सहवाग ने इक्यासी गेंदों पर 10 चौकों और तीन छक्कों की मदद से बयासी रन बनाए थे। हालांकि इस वर्ल्ड कप में तो हमारा पाला ही मजबूत रहा। चार हफ्ते पहले भारत ने चेन्नई में ऑस्ट्रेलिया को छह विकेट से बुरी तरह हराया था। पैट कमिंस की टीम 199 रन पर ऑल आउट हो गई थी। अब देखना यह होगा कि ये जीत का खिताब किसके नाम जाता है। फिलहाल जो मैच चल रहा है वो काफ़ी दिलचस्प चल रहा है और उम्मीद यही है कि भारत इस बार फिर वर्ल्ड कप अपने साथ ले जाएगा। पहले दो वर्ल्ड कप भारत जीत चुका है और ये तीसरा वर्ल्ड कप, इस तीसरे वर्ल्ड कप का भारत स्वागत करने के लिए तैयार है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 News.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।